Hello everyone, welcome back to Roshan Sah study point. So आज हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ के जो home science का एग्ज़ाम है उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ठीक है, ये all chapters most important questions की हम सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम एक से लेकर आठ तक के चैप्टर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। Then उसके बाद एट से लेकर एटीन चैप्टर तक के जो भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको डिस्कस करने वाले हैं। एक बात और मैं आप सभी को बता दूं, देखिए आप सभी जानते हैं कि हर साल सीबीएसई जो है वो सिलेबस में कुछ ना कुछ चेंजेस करती है, तो इस बार भी वही हुआ है। आप ये बात पहले से ही जानते हैं, यानी कि इस सेशन के स्टार्टिंग में ही मैंने आप लोगों को इस ये बात बता दी थी कि इस बार बहुत सारे चैप्टर्स ऐसे हैं जो नहीं आ रहे हैं, और लेकिन आपके पास जो बुक है वो कौन सी है, वो 2022 से पहले वाले सेशन की है। तो आप लोगों की बुक में ना वो चैप्टर भी इंक्लूड है, और जो चैप्टर आपको करने हैं यानी कि जो आपके सिलेबस में है, मैं वही चैप्टर्स आपको करा रही हूँ, कोई एक्स्ट्रा चैप्टर नहीं करवा रही हूँ मैं, ठीक है, कोई एक्स्ट्रा टॉपिक नहीं करवा रही हूँ, वही टॉपिक है, वही चैप्टर है जो आपके सीबीएसई ने जारी किए हैं, और यहीं से आपके क्वेश्चंस भी बनेंगे। तो तुम लोग इस चीज़ के लिए वरीड मत होना कि मैंने कौन सा चैप्टर एक्स्ट्रा कराया है, कौन सा नहीं करवाया है, ठीक है। तो सभी चैप्टर्स मैं कोशिश करूँगी कि मैं टाइम टू टाइम अपलोड कर दूँ। I know कि तुम लोग का चैप जो पेपर है वो बहुत नज़दीक है, लेकिन मैंने जो चैप्टर्स अभी तक अपलोड किए हैं तुम लोग उनकी वीडियोस देख सकते हो, ठीक है, ताकि तुम्हें कुछ हेल्प मिले। इसी के साथ साथ मैंने एक चीज़ स्टार्ट की है कि हम लोग बात करेंगे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, क्योंकि आप सभी जानते हैं आपने चैप्टर कर लिया है, ठीक है, आपको चैप्टर समझ में आ गया है, तो अब बारी है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। तो आप आप सभी बहुत अच्छे से जानते हैं। देखो एक बात हमेशा मेरी याद रखना, सी बी जो भी आपकी सी जी पी बनने वाली है वो चार या तीन चार सब्जेक्ट्स को मिला के नहीं बनेगी, आपकी ओवरऑल सी जी पी बनती है, ठीक है, जिसमें आपका home science भी इंक्लूड होता है। किसी किसी बच्चे का ये ऑप्शनल होगा, लेकिन ज़्यादातर स्टूडेंट्स का क्या होता है, ये एज अ सब्जेक्ट होता है। तो प्लीज़ आप लोग इस बात को ध्यान में रखते हुए चलें, इसको बिल्कुल भी लाइटली मत लेना, क्योंकि कई बार क्या होता है ना कि आपके एक सब्जेक्ट में जब अच्छे मार्क्स नहीं आते हैं तो वो पूरी सीजीपी ख़राब कर देता है, और आपको इसी साल सी यू ई टी देना है एंड अच्छे अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेना है। तो बस इसको ध्यान में रखते हुए आपको जो अगला आने वाला पेपर है उसको अटैम्प्ट करना है, सभी क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से पढ़ना है। और अगर आप लोग ये वीडियो देखते हैं, आपको टाइमली ये वीडियो मिलती है, तो I promise you कि इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो आपके नेक्स्ट पेपर में पूछे जाने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि आप लोग दान जानते हैं पिछली बार भी हम लोगों ने कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए थे जो आपके पेपर में आए थे। तो ये मोस्ट से मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है तुम सभी के लिए जो मैं आज रिकॉर्ड कर रही हूँ, और ये स्पेशली आप सभी के लिए है। तो आई I hope कि आप लोग इसको पसंद करेंगे एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करेंगे ताकि उन लोगों को भी हेल्प मिले एंड आप लोग भी उनकी हेल्प कर सकें। तो स्टार्ट करते हैं फिर आज की वीडियो।
देखिए importantquestions की बात कर रहे हैं तो आपका क्वेश्चन नंबर वन है कि नौकरी और जीविका में क्या अंतर है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए समझ के। हम लोगों ने शुरू चैप्टर नंबर वन में डिस्कस किया था कि नौकरी जो है वो एक ऐसा कार्य होता है जो आप धन कमाने के लिए करते हैं। आप कोई भी नौकरी कर ले रहे हैं, आपको उस नौकरी, आप सिर्फ वो नौकरी कर रहे हैं, आपको किससे मतलब है, आपको केवल धन से मतलब है जो आपको अ, महीने के एंड में मिलता है, ठीक है। तो नौकरी से याद रखना है कि ऐसा काम या ऐसा कोई भी काम हो सकता है जो आप केवल धन कमाने के लिए करते हैं, धन कमाने के उद्देश्य से करते हैं, उसे आप नौकरी कहते हैं, सिंपल। लेकिन जीविका, जीविका में समझिए, जीविका मतलब जिससे आपकी जीविका चल रही है, जिससे आपकी जीविका, अ, जीवन यापन हो रहा है, उसको बोलते हैं जीविका। तो जो जीविका है वो उन साधनों और व्यवसाय से है जिसके द्वारा कोई व्यक्ति जो है वो अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। समझ में आ रही है बात? यानी कि कोई भी व्यक्ति अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति जिन साधनों से करता है, वो कोई भी साधन हो सकते हैं, ठीक है, उन्हें बोलते हैं जीविका। और अपनी जीवन शैली को वो बनाए रखता है, यानी कि जो जीवन शैली वो जीता आ रहा था अभी तक, वो उसी प्रकार की जीवन शैली को बनाए रखेगा, ठीक है। ये है आपकी जीविका, ठीक है। किसी भी, अ, किसी व्यक्ति की जीविका में उसके पसंद का व्यवसाय भी आ सकता है, कार्य आ सकता है, या उस, उससे संबंधित जो भी उसकी जीवन शैली है वो शामिल होती है। समझ में आ गई बात आपको कि जीविका जो है वो उन साधनों और व्यवसाय से है जिसके द्वारा जो कोई भी व्यक्ति हो गया, चाहे वो आप है, आपके पेरेंट्स हैं, आपके कोई भी रिश्तेदार, आपके कोई भी नेबर है, ठीक है, जो अपनी आवश्यकताओं, जो उनकी मूलभूत आवश्यकताएं हैं उनकी पूर्ति करता है, क्लियर। और नौकरी जो धन कमाने के उद्देश्य से की जाती है, क्लियर। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, सुकार्यिकी से आप क्या समझते हैं? देखो नाम से तुम्हें समझ में आ रहा है सुकार्यिकी, इसको हम इंग्लिश में एर्गोनॉमिक्स भी बोलते हैं। सुकार्यिकी, सुकार्यिकी का मतलब होता है कि कार्य और कार्यस्थल। कार्य मतलब मान लो अगर आप किसी कंपनी में कॉल सेंटर में काम करते हैं या कोई आप आईएएस ऑफिसर हैं, तो जो आपका कार्य है, ठीक है, और जो आपका कार्यस्थल है, कार्यस्थल मतलब जहाँ बैठ के आप जिस चेयर पे, जिस, अ, रूम में आप काम कर रहे हैं, वो कार्यस्थल को सुगम और कुशल बनाना। यानी कि अगर आप किसी चेयर पे बैठ के काम कर रहे हैं, आप लैपटॉप पे काम कर रहे हैं, आप कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं, आप किसी मशीन से काम कर रहे हैं, तो उस काम को, उस कार्यस्थल को सुगम बनाना, यानी कि और अच्छी तरीके से बनाना, उसको कुशल बनाना। कई बार आपने देखा है ना कि क्या होता है कि अगर आप एक लंबे समय तक किसी स्थान पे बैठ के काम करते हैं तो आपके ना, अ, बैक में प्रॉब्लम हो जाती है, कई बार आपके सर्वाइकल आपको स्टार्ट हो जाता है, तो इन सारी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है। तो सुकार्यिकी क्या करता है, सुकार्यिकी जो है वो आपके कार्यस्थल को सुगम बनाता है और कुशल बनाता है, ताकि एक लंबे समय तक आप आरामदायक, अ, स्थिति में बैठ के काम कर सकें, ठीक है। तो ऐसे सभी कार्य, अ, ऐसे सभी कार्यों को और लोगों के गुणों को विकसित करना है जो कार्य की कुशलता को प्रभावित करते हैं। सिंपल, आप देखते हैं ना कि जे अगर आपकी चेयर बहुत अच्छी है, जस्ट इमेजिन कि आपकी चेयर बहुत अच्छी है, आप जहां पहले की अपेक्षा आप चार घंटे काम करते थे, अगर आपकी चेयर, अगर आप सुकार्यिकी के अकॉर्डिंग काम करेंगे तो आप पाँच से छः घंटे काम कर सकते हैं।
वो आपके कार्यस्थल को, ठीक है, और आपके कार्य को ना सुगम बनाता है और कुशल बनाता है, सिंपल। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत के परंपरागत व्यवसायों के रूप में कृषि और हस्तशिल्प के विषयों में लिखिए। ठीक है, आप जानते हैं कि भारत में शुरू से ही परंपरागत जो व्यवस्थाएं रही हैं और उसमें कृषि हस्तशिल्प भी एक है। अगर हम कृषि की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि भारत की अधिकतर जो जनसंख्या है उसका मुख्य व्यवसाय क्या है, कृषि है। यानी कि अगर हम बात करें कि सेवेंटी परसेंट जो भारत की जनसंख्या है वो कृषि पर निर्भर है, ठीक है, इसीलिए वो गाँव में निवास करते हैं। और कृषि करने के लिए क्या होता है, आप सभी इस बात को जानते हैं कि जो किसान होते हैं उनके पास कई बार अपनी भूमि होती है, तो कई बार वो जो लैंड होता है यानी कि भूमि होती है उसको वो लोग उधार लेते हैं, फिर उस पर कुछ समय के लिए कृषि करते हैं, देन कुछ जो उन्होंने फसल उपज की है उसका आधा आधा पार्टीशन कर लेते हैं और इस तरीके से वो लोग अपनी जीविका उपार्जित करते हैं। तो इसी प्रकार से क्या है कि सेवेंटी परसेंट जो पॉपुलेशन है वो आज भी गाँव में निवास करती है और कृषि करने वाले अधिकतर जो लोग हैं वो भूमि के छोटे-छोटे टुकड़ों पर कृषि करते हैं और उन पर अनेक प्रकार की फसल की उपज करते हैं। आप जानते हैं कि भारत आज कृषि के मामले में, आज खाद्यान्नों के मामले में इतना ज़्यादा शक्तिशाली हो गया कि वो अपने देश की आपूर्ति तो आ, कर ही रहा है पूरी, इसके अलावा वो अन्य देशों में जहाँ उनको खाद्यान्नों की आवश्यकता है वहाँ भी उनको भेज रहा है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि जो भारत है वो आज के समय में कितना ज़्यादा कृषि के क्षेत्र में एक मजबूत होता जा रहा है, ठीक है। इसके अलावा जब वो उपज करते हैं, उपज में क्या वो फल, सब्जियाँ, मोटे अनाज, इस प्रकार की फसल उपज करते हैं जिनको हम नकदी फसलें कहते हैं, ठीक है। नकदी फसल आप सभी जानते हैं कि जिनके जैसे आप देखते हैं कि फसल वगैरह ये और जो भी सब्जियाँ फल हो गए वो सीजनल होते हैं। सीजनल मतलब जैसे इस अगर मान लीजिए रबी में कोई फल है तो उसको जब आप, आप उसकी उपज करेंगे तो जैसे आप उसको आ, सेल करेंगे आपको उसके बदले नकद यानी कि धन मिल जाएगा। तो कुछ ऐसी फसल होती है जिनको नकदी फसलें भी कहा जाता है। तो इस प्रकार से आप लोग कृषि के बारे में लिख सकते हैं। मतलब आपको ना इसमें अगर आता है कृषि पे, ठीक है, बहुत अच्छा विषय है, आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं इस पे कि सेवेंटी परसेंट पॉपुलेशन जो है वो कृषि पे आधारित है। इसके अलावा उनका मुख्य व्यवसाय कृषि है। कृषि जो है वो दो प्रकार की होती है, आप बता सकते हैं जो फसलें हैं रबी और खरीफ। रबी का ये टाइम पीरियड है, खरीफ का ये टाइम पीरियड है, खरीफ के अंदर कौन कौन सी फसलें आती हैं, रबी के अंदर कौन कौन सी। तो इस तरीके से तुम एक अच्छा सा टॉपिक लिख सकते हो कृषि के ऊपर और बहुत कुछ तुम जानते भी हो। फिर आता है तुम्हारा हस्तशिल्प। हस्तशिल्प आप सभी बहुत अच्छे से समझते हैं। देखो हस्तशिल्प का मतलब हाथों के द्वारा बनाए गए जो मिट्टी के बर्तन होते हैं, मिट्टी की चीज़ें होती हैं, बहुत सारी आजकल आप लोग चीज़ें देखेंगे। इनफैक्ट आज के टाइम में तो तुम लोग देखोगे कि सूरज कुंड इतने बड़े बड़े मेले लग रहे हैं, वहाँ पे विदेशों से लोग आते हैं हस्तशिल्प की वस्तुएँ लेने के लिए। समझ में आ रही? तो यानी कि समझ सकते हो इसका कि इसका कितना इंपॉर्टेंस है। और अगर हम इसकी बात अभी कर रहे हैं तो ये बात जानिए कि इसका प्राचीन काल में बड़ा इंपॉर्टेंस था। अगर तुम लोग हड़प्पा सभ्यता काल में देखोगे तो बहुत सारी हस्तशिल्प की चीज़ें मिली हैं। तो इससे क्या समझ में आता है कि जो हस्तशिल्प था वो भी वहाँ का एक व्यवसाय था।
ठीक है, आज के समय में देखिए आप लोग बड़े बड़े लेवल पे मूर्तियाँ हो गई हैं, मिट्टी के बर्तन हो गए हैं, चिकनी मिट्टी के बर्तन हो गए, वो कितना बड़ा एक व्यापार क्रिएट करते हैं और उससे क्या होता है, उससे लोगों को व्यवसाय मिलता है, उनको रोज़गार मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, तो भारत के अन्य परंपरागत व्यवस्थाओं में भी एक प्रमुख परंपरागत व्यवसाय रहा है हस्तशिल्प। जानते हैं ये बात। वर्तमान समय में देश के साथ साथ विदेशों में भी हस्तशिल्प और ललित कला के जो उत्पाद हैं उनकी भारी मांग है। बहुत अच्छे से आप लोग समझ सकते हैं कि आजकल आए दिन आप लोग देखिए कि बड़ी बड़ी, आप कुछ समय पहले एक मेला लगा था सूरजकुंड का मेला, जहाँ पे इतनी बड़ी संख्या में लोग आए थे और गवर्नमेंट द्वारा भी उसको इतना अप्रिशिएट किया गया क्योंकि वहाँ पे इतनी सारी हस्तशिल्प की कलाएँ, मूर्तियाँ, मिट्टी के बर्तन इतने सारे बड़ी संख्या में इतने सुंदर सुंदर थे कि उन्होंने विदेशी लोगों को भी अपनी ओर आकर्षित किया। ठीक है, इसके अलावा और इसी कारण से विभिन्न प्रकार की हस्तशिल्प कला जैसे आभूषण, मिट्टी के बर्तन, काशीदारी, बुनाई, रंगाई, काष्ठ शिल्प, धातु शिल्प, हाथी दांत और कंघा शिल्प इत्यादि की बड़ी मांग थी। आप तुम लोग देखते हो तुम्हारे घर में भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो किससे, जो शिल्प से बनी है, जो हाथों से बनी है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कस्तूरबा गांधी विद्यालय, ठीक है, कस्तूरबा गांधी, कस्तूरबा बालिका गांधी बालिका विद्यालय और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम के विषय में संक्षेप में लिखें। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे ये सेपरेट भी पूछा जा सकता है कि कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की जो योजना है उस पर प्रकाश डालिए, या फिर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पे तो डेफिनेटली आपसे पूछा जाएगा। बहुत अच्छे से जानते हो कस्तूरबा गांधी बालिका विकास बालिका विद्यालय जो है वो केवल और केवल बालिकाओं के लिए है। यह सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्र और जो दूरस्थ क्षेत्र थे, यानी कि जो ग्रामीण क्षेत्र और जो दूर दूर के जो क्षेत्र थे और समाज में जो प्रतिकूल परिस्थितियों में रहने वाली जो कन्या थी, जो बालिकाएं थी, उनके लिए शुरू किया गया था। क्योंकि तुम लोग जानते ही हो कि अगर हम थोड़े पहले की बात करें तो लड़कियों को स्कूल जाना इतना ज़्यादा प्रेफर नहीं किया जाता था। इनफैक्ट लड़के को ही स्कूली शिक्षा प्रदान की जाती थी। लोगों का मानना ये था कि लड़कियाँ स्कूल जाके क्या करेगी, तो गवर्नमेंट ने एक स्कीम चलाई जिसका नाम था कस्तूरबा बालिका विद्यालय। इसमें क्या था कि उनमें, इसमें ये बेसिकली बालिकाओं के लिए थी। इसमें जो ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाली बालिका हैं, जो दूरस्थ क्षेत्रों में रहने वाली बालिकाएं हैं, उनके लिए स्कूलों का प्रबंधन किया गया। इसके अलावा उनको प्राथमिक शिक्षा तक आवासीय विद्यालय में शिक्षित करने की भारत की योजना थी। समझ में आ गई बात। फिर इन लड़कियों के लिए या इन बालिकाओं के लिए के जी बी वी में प्रवेश का स्तर जो था वो सिक्स था। क्लियर? के जी बी वी इसको शॉर्ट में बोलते हैं कि अगर किसी को के जी बी वी में प्रवेश लेना है, एंट्रेंस वो लेना है, मतलब एडमिशन लेना है, तो उसका जो स्तर था वो था class six. Simple. Next point है इसका कि के जी बी वी प्रत्येक जिले के पिछड़े हुए खंडों में खोले गए हुए गए थे। तो आप सभी जानते हैं कि शुरू में बताया था कि के जी बी वी उन लड़कियों के लिए था जो दूरस्थ रह रही हैं, ठीक है, जो अपने प्रतिकूल परिस्थितियों में नहीं पढ़ पा रही हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि उन क्षेत्रों में खोला जाएगा जहाँ पे जो ज़िले पिछड़े हुए थे, यानी कि जिनकी ना आर्थिक प्रगति हुई है, ना सामाजिक, ना ही राजनीतिक प्रगति हुई है, तो उन क्षेत्रों में के जी बी वी जो विद्यालय हैं वो खोले गए। ये हो गया आपका के जी जो केजीबी विद्यालय उसके ऊपर संक्षिप्त टिप्पणी। अब बात करते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना जो है 22 जनवरी 2015 में शुरू की गई थी। इसकी शुरुआत जो है वो भारत के श्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा की गई और इसका मुख्य उद्देश्य था कि जो लड़के हैं और लड़कियों के लिंग अनुपात को संतुलित करना। संतुलित का मतलब है, देखिए आप जानते हैं कि बहुत सारे ऐसी जगहें हैं जहाँ पे कन्या भ्रूण हत्या कर दी जाती है, तो बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ, तो इसी चीज़ को देखते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये योजना लेकर आई कि उन जो बेटियां हैं, यानी कि जो कन्या है जिनकी कन्या भ्रूण हत्या कर दी जाती है, उनको कैसे सेव कर सकते हैं। तो ये कन्या जो लड़की और जो लड़के थे उनके लिंग अनुपात में संतुलन के लिए किया गया था, क्योंकि बहुत सारी ऐसी जगहें हैं जहाँ पे कन्या भ्रूण हत्या इस हद तक हो चुकी थी कि वहाँ केवल और केवल लड़के ही बचे थे, ठीक है। तो इस इनबैलेंस को रोकने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये योजना लागू की, तो जो 2015 में थी। इसके अलावा इसकी प्रथम ब्रांड एम्बेसडर जो थी वो माधुरी दीक्षित नेने बनी। याद रखिएगा, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की जो प्रथम ब्रांड एम्बेसडर थी वो थी माधुरी दीक्षित नेने, राइट। नेक्स्ट है कि तीन मंत्रालयों द्वारा, यानी कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो योजना थी वो तीन मंत्रालयों ने संभाली। कौन कौन से तीन मंत्रालय थे? सबसे पहला जो मंत्रालय था वो था बाल विकास मंत्रालय, उसके बाद <clears throat> स्वास्थ्य और परिवार मंत्रालय, उसके बाद है मानव संसाधन। तो ये तीन मंत्रालय थे जिन्होंने बाल सॉरी बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ जो योजना थी उसका पूरी तरीके से जिम्मा उठाया, उसको अपने नियंत्रण में कार्यान्वित किया, राइट। स्टार्ट कर, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका प्रश्न अगला है, गरीबी रेखा से आप क्या अभिप्राय है, क्या समझते हैं, और इस पर टिप्पणी करनी है आपको। गरीबी रेखा, गरीबी रेखा एक ऐसा न्यूनतम स्तर है जो किसी देश में जीवन का उपयुक्त स्थान पाने के लिए अनिवार्य होता है। यानी कि जो गरीबी रेखा है वो न्यूनतम, एक ऐसा न्यूनतम स्तर है जो किसी देश में जीवन का उपयुक्त स्थान पाने के लिए अनिवार्य होता है। आप सभी जानते हैं ना कि गरीबी रेखा क्या मतलब होता है कि एक गरीबी रेखा है, जिन लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं हो पा रही है उनको गरीबी रेखा से नीचे माना जाता है। तो इस प्रकार से कुछ ऐसे आंकड़े हैं, कुछ ऐसे मेजरमेंट हैं जिनको हम गरीबी का नापने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ उपयुक्त स्तर पर तात्पर्य है, मतलब गरीबी रेखा से मतलब है कि भोजन, वस्त्र, आवास। देखिए मानव की तीन से चार बड़ी बड़ी आवश्यकताएं, अगर आज के समय में देखें तो शिक्षा भी बहुत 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 ज़रूरी है। तो पहले था भोजन, वस्त्र और आवास, लेकिन अगर हम एक और चीज़ जोड़ते शिक्षा, तो शिक्षा भी एक मूलभूत आवश्यकता है। तो जो भोजन, वस्त्र और आवास है ये मूलभूत आवश्यकताएं हैं। आप सभी इस बात से बहुत अच्छे तरीके से परिचित हैं। यदि कोई परिवार जो है वो अपनी आय निर्धारित अंकों से कम है, मतलब अगर किसी परिवार की जो आय है वो उसकी सॉरी परिवार की जो आय है वो निर्धारित अंकों से कम है, यानी कि गवर्नमेंट ने एक अंक निर्धारित कर दिया कि इसकी इतनी पॉपुलेशन आय होगी तो वो नहीं आएगा। जैसे आप लोग जानते हैं ना कि टैक्स के क्षेत्र में क्या होता है कि जिसकी जितनी इनकम होगी, मतलब इन जिन इनकम जितनी ज़्यादा होगी उसको उतना ही टैक्स पे करना पड़ेगा। तो गवर्नमेंट ने ये चीज़ लगा रखी है कि किसी की ढाई लाख अगर है महीने की इनकम या एक लाख तक है तो उसको टैक्स पे करना है, वो टैक्स की टैक्स पेयर में आ जाता है। वैसे क्या है कि गवर्नमेंट ने ना कुछ ऐसे आंकड़े निकाले हैं जिससे पता कर सकता है कोई व्यक्ति कि वो गरीबी रेखा के अंतर्गत आता है या नहीं आता है। तो वही है कि यदि कोई परिवार की आय निर्धारित अंकों से कम है तो वह परिवार जो है वो बीपीएल यानी गरीबी रेखा से नीचे का माना जाता है। विकास के द्वारा ही हम गरीबी रेखा को या किसी भी देश की गरीबी को कम कर सकते हैं, आप जानते ही हैं इस बात को। इसके अलावा आप सभी जानते हैं कि गरीबी जो है वो ऐसा नहीं है कि कोई व्यक्ति उसको अकेले ख़त्म कर सकता है। जब तक जो गवर्नमेंट है वो समग्र कानून नहीं बनाती है, कानून में कोई ऐसी व्यवस्थाएँ नहीं चलाती हैं जिससे गरीबी कम हो, तब तक पॉसिबल नहीं है। तो सरकार को ही ऐसे समग्र रूप से गरीबी को कम करने के लिए योजनाएँ बनानी चाहिए, व्यवस्थाएँ करनी चाहिए और लोगों का फ़र्ज़ बनता है, जनता का फ़र्ज़ बनता है कि वो शिक्षित हो, ठीक है। शिक्षित होने के साथ साथ जब वो शिक्षित होंगे तो कहीं ना कहीं आप जानते हैं गरीबी का एक मूल कारण क्या है कि हम जो लोग हैं वो बहुत सारे, ऐसा है ना कि आपको पता है कि एजुकेशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो कहीं ना कहीं लोग जो है वो थोड़ा एजुकेशन पे भी ध्यान दें। इसके अलावा गवर्नमेंट जब उनके लिए कार्यक्रम चला रही है तो उनमें भी उनको अपनी सहभागिता देनी चाहिए जिससे उनका लेवल थोड़ा ठीक हो, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग गरीबी पे लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नैदानिक पोषण और आहार के अध्ययन का क्या महत्व है। नैदानिक पोषण और आहार के अध्ययन का क्या महत्व है। सबसे पहला, रोगों में रोगों से रोकथाम करता है। आप सभी जानते हैं कि जो नैदानिक पोषण है वो रोगों से रोकथाम करता है, यानी कि जब आपको किसी भी भोजन की अच्छे से नॉलेज होगी, ठीक है, आपको पता रहेगा किस स्टेज में किस प्रॉब्लम में क्या खाना है, तो ऑब्वियस सी बात है कि आप लोगों को आपको पता है कि रोग, देखिए कई बार क्या होता है कि हम गलत खाना खा लेते हैं, गलत कुछ चीज़ ले लेते हैं तो हमारी तबीयत ख़राब हो जाती है। लेकिन जब आपको नैदानिक पोषण का अध्ययन आपने किया है, आहार का अध्ययन किया है, तो आपके लिए रोगों से रोकथाम में ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। आह, आहार संबंधी संपूर्ण ज्ञान प्राप्त कराता है। देखिए आप जानते हैं नैदानिक पोषण जो है या फिर जो आहार संबंधी अध्ययन है वो आपको भोजन से संबंधित, पोषण से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी प्रदान करता है। इससे क्या होता है, इससे आपको जब आपको भोजन से संबंधित जानकारी होगी तो आप एक सही भोजन का चुनाव कर पाएंगे और उस सही भोजन का चुनाव करने से आप अपने हेल्थ को अच्छा कर पाएंगे, मेंटेन रख पाएंगे, राइट। नेक्स्ट है दीर्घायु। जब आप अच्छा भोजन ग्रहण करते हैं, आपको पता है पोषक तत्व किसमें है किसमें नहीं है, तो इससे क्या होता है, आप रोगों से दूर रहते हैं। जब आप रोगों से दूर रहते हैं यानी कि आपको जब रोग मुक्त रहते हैं तो आपकी आयु ऑटोमेटिकली दीर्घ हो जाती है। पोषण संबंधी शिक्षा प्रदान करता है, पोषण संबंधी देखभाल और सहायता और सलाह देता है, अच्छे स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। तो ये सभी के सभी जो पॉइंट्स हैं आप लोग बता सकते हैं नैदानिक पोषण और आहार के अध्ययन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आहार संशोधन क्या है? ठीक है, आपको बताना है आहार संशोधन क्या है, जो एक चिकित्सीय विशेषज्ञ चिकित्सीय पोषण विशेषज्ञ कर सकता है। तो आप जानते हैं आहार संशोधन एक ऐसा आहार जो रोगी के चिकित्सीय आवश्यकताओं को, चिकित्सीय मतलब जो उसकी मेडिकल रिक्वायरमेंट्स हैं, ठीक है, उनको पूरा करने के लिए विशेष रूप से समायोजित किया जाता है। जैसे आप लोग जानते हैं ना कि जब आप बीमार हो जाते हैं तो गवर्नमेंट सॉरी डॉक्टर आपको बोलते हैं कि आपको खिचड़ी लेनी है, ठीक है, आपको कुछ लाइट लेना है, लेकिन आपकी मम्मा ना उसमें भी क्या करेंगे, थोड़ी वेजिटेबल्स डाल के कुछ ना कुछ ऐसे कुछ चीज़ें डाल के उसको पौष्टिक बना देती हैं। तो यही चीज़ सेम मिलती है हमें आहार संशोधन में, यानी कि जो आपकी चिकित्सीय आवश्यकताओं को पूरा कर रहा है, ठीक है, उस हिसाब से अगर आप भोजन में कुछ चेंजेस करते हैं उसको बोलते हैं आहार संशोधन। फिर है प्रत्येक आहार विशेषज्ञ का प्रमुख कार्य किसी रोगी को पोषण संबंधी सलाह देना है और तकनीकी सूचना के आधार पर उसे आहार संबंधी दिशा निर्देश देना है। आप जानते हैं जब एक आहार विशेषज्ञ है वो यही तो लोगों को बताएगा कि आपको किस तरीके से आपको पोषण मतलब आपको कैसा भोजन लेना है, यानी कि पोषण संबंधी सलाह देगा। इसके अलावा उनको तकनीकी सूचना के आधार पर उन्हें पोषण संबंधी दिशा निर्देश दे सकता है कि आपको इस तरीके से भोजन लेना है, आपको इस प्रोटीन कितनी मात्रा में लेना है। तो जो भोजन संबंधित दिशा निर्देश है वो भी आहार विशेषज्ञ द्वारा प्रदान किया जाता है। इसके अलावा इसके माध्यम से वह शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ भविष्य के लिए अच्छी पोस्ट मतलब अच्छी जो स्थिति है बनाए रखने और स्वस्थ रहने के लिए मदद करता है। की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भोजन की सफलता में परिवर्तन, सॉरी भोजन की सघनता है यहाँ पे, तो भोजन की सघनता में परिवर्तन आ, को विस्तार से समझाइए। सघनता का मतलब होता है कंसिस्टेंसी। तो आप जानते हैं कि भोजन की जो कंसिस्टेंसी है उसमें परिवर्तन को आप तो चार तरीके से होता है, तरल आहार, ठीक है, इसके अलावा अर्ध तरल आहार, कोमल आहार और सामान्य आहार। तो ये जो चार हैं वो भोजन की सघनता में परिवर्तन बताते हैं। उसके बाद है नेक्स्ट कि प्रोटीन से, प्रोटीन की कमी से होने वाले रोगों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछ लिया जाएगा देखना कि प्रोटीन, आपको वैसे पता भी होना चाहिए कि प्रोटीन की कमी से कौन-कौन से रोग होते हैं। सबसे पहला सूखा रोग। सूखा जो रोग होता है वो पोषण की कमी से होता है, आप जानते हैं। ये जो रोग होता है वो आमतौर पर पंद्रह महीने के जो बच्चे होते हैं उनमें पाया जाता है। इसके अलावा इसका प्रमुख कारण जो होता है वो है कि जो बच्चा होता है उसका समय से पहले ही माँ का दूध छुड़वा देना।
ठीक है, और जो उसको ऊपरी आहार मिल रहा है उसमें उसको पूरी जो जो भी उसके पोषक तत्व हैं उनको ना मिलना, तो बच्चा जो है वो सूखा रोग से ग्रस्त हो जाता है, जिसके कारण उसको लंबे समय तक इस स्टेज से गुजरना पड़ता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। फिर द्वारा दूसरा है क्वाशियोरकर। देखिए क्वाशियोरकर भी प्रोटीन से होने वाली एक प्रॉब्लम है। इसमें क्या होता है कि जो बच्चा होता है वो प्रोटीन की कमी से इसको ये रोग होता है। उसमें क्या होता है कि जब ना उसमें जो एनर्जी होती है, मतलब प्रोटीन का करता है, तो शरीर में उपस्थित प्रोटीन जो है वो ऊर्जा देने लगता है। हाँ, यानी कि जो बच्चा होता है जब उसमें कैलोरीज़ की कमी हो जाती है तो कैलोरीज़ की कमी के कारण क्या होता है, प्रोटीन उसको एनर्जी देने लगता है और धीरे धीरे बच्चा जो है वो क्वाशियोरकर प्रॉब्लम से ग्रस्त हो जाता है। ठीक है, तो दो प्रॉब्लम है, सूखा और क्वाशियोरकर। उसके बाद है फिर vitamin, next question, vitamin A की कमी से होने वाले रोगों के बारे में बताएं। विटामिन ए की कमी से होने वाले पांच रोग हैं। रतौंधी, आप बहुत अच्छे से समझते हैं विटामिन, आपने six seven eight nine ten तक तो साइंस में पढ़ा ही है कि विटामिन ए की कमी से, ठीक है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है। तो सबसे पहला ही नाम आता है उसका रतौंधी। रतौंधी, इसके अलावा कंजक्टिव आइज, बीटोट स्पॉट, ठीक है, कुछ ऐसे स्पॉट्स पड़ जाते हैं आइज़ में, ठीक है, जिनको बीटोट स्पॉट्स नाम से जाना जाता है। केरेटोमलेशिया, केरेटो जो मलेशिया है वो एक तरीके की आइज़ संबंधी प्रॉब्लम है जिसमें आपकी जो आइज़ हैं वो पूरी तरीके से ख़राब हो जाती हैं, मतलब उसकी जो पुतलियाँ हैं वो फट जाती हैं। इसके अलावा टोड त्वचा, टोड त्वचा को एक दूसरे नाम से जाना जाता है जिसे मेंढक जैसी त्वचा हो जाती है, इसलिए उसको तोड़ त्वचा नाम दिया जाता है। जब जो त्वचा है वो बिल्कुल चितकबरी सी हो जाती है, ठीक है, मतलब ऐसी जैसी मेंढक की होती है। तो ये क्वेश्चन भी तुम लोग तैयार करके ही जाना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयोडीन से होने वाले या सॉरी आयोडीन की कमी से होने वाले रोगों का वर्णन करें और उसके कार्यों पर प्रकाश डालें। तो आयोडीन की कमी से होने वाले रोग आप जानते हैं। सबसे पहला क्या होता है, अगर हम सामान्य तौर पे बात करें, आप सब बहुत अच्छे से जानते हैं कि पहला जो रोग है वो है शरीर की बढ़ोतरी रुक जाती है। अगर आपके खाने में आयोडीन नहीं है, आपकी बॉडी में जितना आयोडीन होना चाहिए नहीं है, तो आपके शरीर का जो विकास है, जो बढ़ोतरी है, वो रुक जाएगी। इसके अलावा गलदंड नामक रोग हो जाता है। गलदंड जिसको आप दूसरे नाम से अगर हम बात करें तो घोंघा भी जिसे कहते हैं, तो ये रोग भी हो जाता है जिसमें आपका गला जो है सूख जाता है, सॉरी सूज जाता है। फिर बौनेपन से आप शिकार हो जाते हैं, मिक्सोडिमा हो सकता है आपको। और आयोडीन की कमी से क्या होता है कि बालों की वृद्धि जो है वो रुक जाती है, ठीक है। तो ये सभी प्रॉब्लम्स जो हैं वो आयोडीन की कमी से होती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुपोषण का क्या अर्थ है और ये कितने प्रकार का होता है। कुपोषण, कुपोषण आप जानते हैं, साधारण शब्दों में बात करें तो शरीर की आवश्यकता के अनुसार उचित पोषण का ना मिलना, यानी कि आपके शरीर को जितनी पोषण की आवश्यकता है अगर वो पोषण आपको नहीं मिल रहा है तो आप कुपोषण से ग्रस्त हो सकते हैं। कुपोषण जो है वो तीन प्रकार का होता है, अत्यधिक पोषण, अपर्याप्त पोषण और असंतुलित भोजन। अत्यधिक भोजन समझ में आ रहा है आपको, जब हम अत्यधिक भोजन कर लेते हैं उसमें क्या होता है कि भोजन हमें जो पोषक तत्व मिलने चाहिए थे एक अधिक मात्रा में मिल जाता है जो हमारी बॉडी के लिए हानिदायक हानिकारक होते हैं। अपर्याप्त भोजन, अपर्याप्त भोजन मतलब कई बार होता है कि आपकी बॉडी को अपर्याप्त भोजन मिलता है। अब अपर्याप्त भोजन जब करते हैं उससे भी आपके आपको जो पोषक तत्व मिलने चाहिए वो नहीं मिल पाते हैं आपकी बॉडी को, इससे भी आप कुपोषण से ग्रस्त हो सकते हैं। और असंतुलित भोजन, असंतुलित भोजन मतलब आप पूरे दिन क्या कर रहे हैं, आप बाहर का खाना खा रहे हैं, फ्रेंच फ्राइज़ खा रहे हैं, पिज़्ज़ा खा रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है आपको प्रोटीन नहीं मिल पाएगा, आपको विटामिन नहीं मिलेगा, तो ये इनबैलेंस हो गया है। तो इसीलिए क्या है, जो कुपोषण है वो तीन प्रकार का है, अत्यधिक, अपर्याप्त और असंतुलित। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, खाद्य पदार्थों के जो खाद्य पदार्थ होते हैं उनको खराब होने के लिए कौन-कौन से कारण उत्तरदायी होते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे जनरली पूछ लिया जाएगा कि आपसे देखो, आप जानते हो home science में हमेशा आपको स्टेटमेंट दी होती है कि दो व्यक्ति को नाम दे देगा, उसको बोलेगा कि बताइए कि वो किस तरीके से खाद्य पदार्थों को कौन कौन से ऐसे कारण जो खाद्य पदार्थों को नष्ट होने से आ, के लिए उत्तरदायी होते हैं। तो आप बहुत अच्छे से जानते हो। देखो आपने देखा होगा ना घर में कई बार क्या होता है कि जो आपने दही रात को गर्मियों में खुला छोड़ दिया है, सॉरी दूध छोड़ दिया, तो वो देखोगे धीरे धीरे क्या हो जाएगा, वो फटना स्टार्ट हो जाएगा, वो ख़राब हो जाएगा। ठीक है, तो ये इस बहुत सारे ऐसे परिवर्तन हैं जो आपके भोजन को ख़राब करते हैं। तो उनमें से एक है भौतिक परिवर्तन। अब भौतिक परिवर्तन में क्या होता है कि कई बार आपने नोटिस किया है कि जब भी आप कोई भोजन खुला छोड़ देते हैं, कोई सब्जी खुली छोड़ देते हैं, ठीक है, या आपके घर में कोई फ्रूट वगैरह कोई सब्जी आती है, तो आप देखेंगे कि वो दबाव के कारण ना ख़राब हो जाती है। तो वो उसका भौतिक परिवर्तन यानी कि फिजिकल चेंज। फिजिकल चेंज मतलब जब उसके रूप, रंग और स्वाद में परिवर्तन आता है, तो इसको बोलते हैं भौतिक परिवर्तन। ठीक है, फिर दूसरा है आपका रासायनिक परिवर्तन, तो यानी कि केमिकल चेंजेस। तो आपने देखा है ना कि गर्मी में क्या होता है, कई बार आप दूध जब खुला छोड़ देते हैं, आप भूल जाते हैं, तो दूध जो है ना वो फट जाता है। ठीक है, तो ऐसा जो है ये रासायनिक परिवर्तन के कारण होता है, क्योंकि जो दूध होता है, दूध की जो प्रोटीन जम जाती है और कुछ पदार्थों में प्रोटीन और कार्बोज की आपसी क्रिया के कारण भोजन थोड़ी देर पड़े रहने पर भूरा हो जाता है। जैसे सेब को थोड़ी देर अगर आप काट कर छोड़ दें तो वह भूरे रंग का हो जाता है। इसके अलावा जीवाणुओं के द्वारा आप जानते हैं कि आपका जो भोजन है वो जीवाणुओं के द्वारा भी बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, जिसमें खमीर, फफूंदी और बैक्टीरिया ऐसे कुछ जीवाणु शामिल हैं। बैक्टीरिया, आप जानते हैं ना कि बैक्टीरिया जो है वो भी आपके खाने को ख़राब कर देता है। एंजाइम्स जो हैं वो भी आपके खाने को ख़राब करते हैं। इसके अलावा कीड़े मकोड़े के द्वारा तो आमतौर पे देखते ही हैं कि बाहर आप देखते हैं कि ये जब किसी खाद्य पदार्थ पे बैठ जाते हैं या कोई खाद्य पदार्थ खुला है, वो जब उस दौरान वो बैठ जाते हैं तो वो अपने कीड़े छोड़ देते हैं, सॉरी कीड़े छोड़ देते हैं, इसके अलावा वो अपने अंडे छोड़ देते हैं, जिसके कारण जो खाद्य पदार्थ है वो ख़राब हो जाता है। तो ये सभी कारण हैं जो भाई खाद्य पदार्थ खराब होने के ये उत्तरदायी माने जाते हैं। फिर दूसरा क्वेश्चन है, खाद्य संरक्षण की विधियों पर प्रकाश डालते हुए हिमीकरण का उल्लेख करें। तो खाद्य संरक्षण की विधियाँ, खाद्य संरक्षण की विधियों में सबसे पहले धूप में सुखाना। खाद्य संरक्षण मतलब आपने देखा है ना कि आपके घर में बहुत सारे ऐसे खाद्य पदार्थ होते हैं जब आपकी मम्मा उनको सेव करके रखती हैं, किसी ना किसी चीज़ से ढक के रखती हैं, कुछ ऐसे पदार्थों का यूज़ करते हैं ताकि वो लंबे समय तक सही रहे। तो ऐसी कुछ विधियां हैं जिसमें पहली है धूप में सुखाना। तो पदार्थों में आप जानते हैं कि कुछ नमी उपस्थित होती है, जब उनको धूप में सुखा लेते हैं और उनकी नमी जो है वो नष्ट हो जाती है तो उसे बोलते हैं निर्जलीकरण, ठीक है, जिसे डिहाइड्रेशन भी बोलते हैं। तो भोजन में उपस्थित नमी को सुखाकर भोजन की भोजन को नमी से रहित करना ही निर्जलीकरण है। इसके अलावा हिमीकरण के द्वारा आपने देखा ना आपके फ्रिज में बहुत सारी चीज़ें, आपने जैसे मकेन हो गया है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप फ्रीज़ करके रखते हो। क्यों? क्योंकि ज़रूरी होता है। अगर आप उनको ऐसे ही सामान्य टेम्परेचर पे रख दोगे तो वो ख़राब हो जाएंगी, इसीलिए उनको फ्रीजिंग, जिसको हम फ्रीजिंग बोलते हैं, हिमीकरण के माध्यम से भी हम खाद्य पदार्थों का संरक्षण करते हैं। खाद्य पदार्थों के द्वारा खाद्य संरक्षण यानी कि आप देखते हैं कि नमक, चीनी, तेल के द्वारा भी हम खाद्य पदार्थों का संरक्षण करते हैं, ठीक है। इसके अलावा प्राकृतिक पदार्थों के द्वारा खाद्य पदार्थों का संरक्षण, जैसे नमक, चीनी जो मैंने आपको बताया। फिर है रासायनिक पदार्थों के द्वारा खाद्य पदार्थों का संरक्षण। रासायनिक पदार्थ मतलब आपने देखा है कि बहुत सारे ऐसे रासायनिक पदार्थ हैं जिनके माध्यम से आप अपने खाद्य पदार्थ को संरक्षित रख सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे और वो कारण जैसे पकाना हो गया है, हवा के द्वारा हो गया, तो इन सभी के माध्यम से आप अपने खाद्य को सुरक्षित रख सकते हैं, आप अपने खाद्य पदार्थों को लंबे समय तक सुरक्षित रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। खाद्य पदार्थ सॉरी खाद्य प्रौद्योगिकी के महत्व को संक्षेप में बताइए। खाद्य प्रौद्योगिकी, ठीक है, तो खाद्य यानी कि फूड टेक्नोलॉजी, तो इसका आपको महत्व बताना है। सबसे पहला आप बोल सकते हैं कि अतिरिक्त खाद्यान्नों का सदुपयोग होता है। जब से फूड टेक्नोलॉजी आई है, ठीक है, तब से क्या हो गया है कि अतिरिक्त जो खाद्य पदार्थ है, कई बार होता है ना कि अगर किसी फस किसी सीज़न में किसी भी चीज़ की फसल ज़्यादा हो जाती है तो हम उसका सदुपयोग कर सकते हैं। सदुपयोग मतलब उसको स्टोर करके रख सकते हैं, फिर जब उसकी नीड होगी तब उसको यूज़ कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि जो खाद्यान्न है, जो खाद्य पदार्थ है, उनका हम सदुपयोग कर पाएंगे। इसके अतिरिक्त भोजन में विविधता लाना भी ज़रूरी है। आपने देखा है ना कि बहुत सारी ऐसी सीजनल चीज़ें हैं, जैसे आप गर्मियों के मौसम में जब आप सर्दी में जब मटर आती है उसको आप गर्मी आप उसको स्टोर करके अपने फ्रीज़र में रख लेते हैं तो आप गर्मी में भी यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि आपके भोजन में विविधता आ जाती है, ठीक है। फिर है धन की बचत कर सकते हैं। वही एग्जाम्पल कि जब आप आपने वो मटर फ्रिज सर्दियों में ख़रीदी, उसको जब आपने लंबे समय तक अपने फ्रिज में फ्रीज़ करके रखा, तो आप लोग जब उस मटर का यूज़ करेंगे और जब आप बाहर जो मटर मिल रही है आप उसका प्राइस देखेंगे तो काफ़ी डिफरेंस होगा, ठीक है, दोनों के बीच में। इससे क्या होगा कि आपने धन की बचत की है। इस फिर है श्रम और समय की बचत करना। अगर आपके फ्रिज में ऑटोमेटिकली चीज़ें हैं, ठीक है, जो आपने पहले से स्टोर करके रखी हैं, तो आपके श्रम की और धन दोनों की बचत करेगा, राइट। फिर है नेक्स्ट खाद्य संसाधनों का संरक्षण, कि खाद्य संसाधनों का संरक्षण में भी महत्वपूर्ण योगदान देता है। संक्रमण किस प्रकार फैलता है? खाद्य संक्रमण मतलब फूड इन्फेक्शन। तो जो खाद्य पदार्थ जो होते हैं उसमें रोगाणु, जब रोगाणु आते हैं और रोगाणु जब हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं तो धीरे धीरे करके क्या करता है वो शरीर में ना अपनी संख्या में वृद्धि कर लेते हैं, ठीक है। इसके कारण क्या होता है, हमारी बॉडी में कोई ना कोई रोग उत्पन्न हो जाता है। जैसे आपने देखा होगा कि दूध जो है वो हमेशा उबाल कर ही लेते हैं, क्यों? क्योंकि दूध में ना एक साल्मोनेला करके एक जीव पाया जाता है, ठीक है, जो केवल दूध में होता है। लेकिन जब आप दूध को बॉईल करते हैं, उबालते हैं, तो दूध में जो, जो ये जीवाणु होता है, ठीक है, या रोगाणु होता है, वो नष्ट हो जाता है और दूध आपका सुरक्षित रहता है। तो इस प्रकार से खाद्य संक्रमण जो है वो एक रोगाणु से बहुत सारे रोगाणु में फैलता है, जिसके कारण आपके।